Hello students, this is V Kumar and welcome to Kumar Study Zone. Uh, just now I am going to explain the third part of the lesson that name is bringing up kari. देखिए दो पार्ट हमने पहले एक्सप्लेन कर दिया आपको इसमें ये थर्ड पार्ट एक्सप्लेन करने जा रहे हैं इस वीडियो में तो इसको आप ध्यान से देखेंगे। और देखिए सबसे पहले आप इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब की बगल में एक बेल आइकन होगा उसको भी क्लिक कर दीजिए ठीक है? अब हम शुरू करते हैं इस लेसन को ध्यान से देखेंगे आप। देखिए इसमें क्या करना चाह रहा हूँ Kari is a fast learner fast learner means सीखने वाला। अर्थात इसका मतलब ये हो गया, उसको कोई भी, अगर उसको कोई भी चीज़ सिखाते थे तो बहुत ही तेज़ी से सीख सीख जाता था वो। फास्ट मीन्स क्विक भी कह सकते हैं इसको आप, बहुत ही तेज़ी से सीखता था वो, ठीक है? फास्ट मीन्स क्विक, तेज़ तेज़ गति से सीखता था, ठीक है? जैसे कुछ बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे धीमी गति से सीखते हैं, कुछ बच्चे बहुत ही जल्दी सीख जाते हैं। तो वैसे ही एक करी क्या था, जो हाथी था, इसका मतलब उसका दिमाग ऐसा था कि वो बहुत जल्दी कैच कर लेता था किसी बात को भी, ठीक है? He master all signals sounds he is taught. वो सभी का मास्टर था, जो भी उसको सिखाई जाती थी, कोई सिग्नल सिखाया जाता था, साउंड सिखाई जाती थी, उन पर सभी, उन उन सभी साउंड या सिग्नल पर उसने क्या है, मास्टरी प्राप्त कर ली थी, ठीक है? बहुत ही जल्दी सीख जाता था वो। अब देखिए आगे क्या करना चाह रहा हूँ। There is a there is there is one lesson taught that though, हालांकि एक लेसन है, though that an elephant takes five years to learn, हालांकि जो पार्ट होता है उसको सीखने में पाँच साल लग जाते हैं। Kari is no exception, Kari जो अपवाद नहीं है, कैरी क्या है कि अपवाद नहीं है। देखिए इसमें लिख भी रखा है एक्सेप्शन का मीन्स क्या होता है, अपवाद, ये लिख रखा है, तो कैरी अपवाद नहीं है, ठीक है। किसी भी हाथी को सीखने में क्या होता है, पाँच साल लगते हैं, तो ये कैरी भी अपवाद नहीं है, अर्थात कैरी को भी चार पाँच साल लगे सीखने में, इसका मतलब ये हो गया। अगर इसको कम लगते तब हम ये कह सकते थे कि कैरी is exception, और जब उसने हमने इसने लिखा कि Kari is no exception means Kari भी अपवाद नहीं है। An elephant must be taught when to sit, देखिए an elephant must be taught, उसको सिखाना पड़ता है, मस्ट बी टॉट मीन्स एक हाथी को सिखाना पड़ता है क्या कि when to sit, कब उसे बैठना है, when to walk, कब उसे चलना है, वॉक मीन्स चलना, when to go fast, कब उसे तेज चलना है, कब उसे घूमना है, कब उसे तेज चलना है, when he go slow, कब उसे धीमा चलना है, ये सब सिखाना होता है हाथी को, ऐसे कहना चाहता है राइटर यहाँ। You teach him these things as you teach a child, तुम उसको कैसे सिखाते हो इस सारी चीज़ें, जैसे कि बच्चे को सिखाते हैं, जैसे कि बच्चे को सिखाया जाता है वैसे ही ये सारी चीज़ें उसको हाथी को सिखानी होती है। If you से धत, यदि तुम उसको कहते हो धत, देखिए इसका कोई हिंदी तो होता नहीं है, धत ये ऐसे ही बोलना पड़ेगा मैं, ठीक है। तो if you से, यदि तुम कहते हो धत and pull him by ear और उसको किस कान से खींचते हो he will gradually learn to sit down वो क्या है धीरे धीरे वो धीरे धीरे बैठना सीख जाता है। यदि तुम उसको धत बोलते हो और कान से पकड़ के खींचते हो तो इससे क्या होगा धीरे धीरे वो बैठना सीख जाएगा। वो समझ जाएगा, हाथी समझ जाएगा कि उसको बैठने के लिए कहा जा रहा है। Similarly if you say Mali, यदि तुम उसको माली कहते हो एंड पुल his trunk और उसका सूंड फॉरवर्ड आगे खींचते हो he will gradually learn that he will signal to walk वो समझ जाएगा कि उसको सिग्नल दिया जा रहा है चलने का। यदि तुम उसको दत्त कहते हो तो समझ जाएगा कि उसको क्या कहा जा रहा है, बैठने के लिए कहा जा रहा है। और सूंड पकड़ते हैं तो क्या समझ जाएगा? सूंड पकड़ के उसको मालिक कहते हैं तो समझ जाएगा कि चलने के लिए कहा जा रहा है तो चल पड़ेगा। तो उसको सिखाना होता है। Kari learn Mali after these after three lessons देखिए तीन लेसन के बाद उसको क्या सिखाना, क्या सीखा हो? माली माली सीख गया, ठीक है? But it took him three weeks किंतु उसको सीखने में क्या लग गए? तीन तीन सप्ताह लग गए। धत धत सीखने में क्या लग गए? तीन सप्ताह लग गए उसको, ठीक है? उसके बाद उसको माली सिखा गया है। He he was no good at sitting down at sitting down he he was no no good वो अच्छा नहीं था बैठने के लिए। नीचे बैठने के लिए अच्छा नहीं था, अर्थात नीचे नहीं बैठ पाता वो। एंड do you know क्या तुम जानते हो why an elephant should be taught to sit down उसको कैसे मतलब सिखाया जाना चाहिए बैठने के लिए? जब उसको बैठा नहीं, बैठना नहीं आ रहा है तो उसको वाई एलिफेंट क्यों सिखाया जाना चाहिए? Do you know क्यों उसको मतलब ऐसे क्या बात होनी चाहिए उसको बैठने के लिए सिखाया जाना चाहिए? बैठने की आवश्यकता क्यों होती है? Because क्योंकि he grow later and later taller and taller he grow taller and taller than you who take care him ये तुम उसकी परवाह करते हो, जब उसका पालन पोषण करोगे तो क्या होता है? बड़ा बड़ा होता चला जाता है। सो that ताकि he will ताकि he is two or three years old जब वो दो या तीन साल का हो जाता है, ठीक है? देखिए, ये बताना चाह रहा है कि बैठने की आवश्यकता क्यों है उसको। तो ये क्या है कि वो बड़ा होता चला जाता है, जब उसका पालन पोषण करेंगे आप, बड़ा होता चला जाता है तो तब क्या होता है? You can only reach the backs अगर उसको बैठना नहीं सिखाएँगे तो तुम कहाँ पहुँच जाओगे? देखिए, बैठने की आवश्यकता क्यों है? ये तुम उसको बैठना नहीं सिखाओगे तो दो तीन साल में क्या हो जाएगा? देखिए, दो तीन साल में तो you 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 can only reach the back with the ladder ये तुम उसके बैक पर चढ़ना चाहते हो तो तुम्हें एक सीढ़ी की ज़रूरत पड़ेगी। मतलब सीढ़ी सीढ़ी से तुम चढ़ सकते हो उसकी बैक पर। It is therefore better to teach him sit down by saying धत इसलिए उसको धत क्या कर बैठाना मतलब क्या है कि अच्छी बात है, बैठाना अच्छा होगा। क्योंकि जब वो बैठ जाएगा तो उसकी पीठ पर आसानी से चढ़ा जा सकेगा। ठीक है? सो that ताकि you can climb upon the back ताकि तुम उसकी बैक पर चढ़ सको।
For who would want to carry ladder around the time, कौन मतलब हमेशा जो है सीढ़ी को हर साथ समय साथ लेता चलेगा, ठीक है। Who would want to carry माना कौन ले, लेता, कौन कौन चाहेगा साथ लेकर चलना सीढ़ी को, हर टाइम सीढ़ी को थोड़े ना हर हर बार हर वक्त सीढ़ी को लेकर चलेगा आदमी। तो उसको अगर बैठने का सिखा दिया हमने तो उसको कहेंगे धत, तो वो बैठ जाएगा और हम उसकी तब क्या है पीठ पे चढ़ जाएगी, ऐसे कहना चाहता है राइटर यहाँ। द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग, जो सबसे मतलब कठिन जो बात है वो to teach an elephant is is master call. देखिए ये मास्टर कॉल है, उसको जो सबसे कठिन बात होती है, धत भी आसानी से सीख जाता है, माली भी सीख जाता है, किंतु जो सबसे कठिन बात होती है वो क्या होती है, मास्टर कॉल होती है, मास्टर कॉल को सिखाना। He gradually takes five years to learn it properly, उसको पाँच साल लग जाते हैं, पहले ही बता दिया हाथी को पाँच साल लगते हैं पूरा ट्रेंड होने में। तो देखिए उसको ये मास्टर कॉल सिखाने में पाँच साल लग जाते हैं, ठीक है। The master call is strange hissing, जो मास्टर कॉल है एक अजीब सी हिसिंग होती है, हिसिंग मीन्स आवाज़ होती है, होलिंग, चीख पुकार होती है, साउंड, ठीक है। एक अजीब सी क्या होती है, हिसिंग कहते हैं फुसफुसाना, यह एक होल चीख कर बोलना, जैसे कि भेड़िया बोलता है या कोई भी एक आवाज़ होती है, डरावनी आवाज़ कह सकते हैं, ये चीख कर बोलने की आवाज़ होती है मास्टर कॉल, जो बहुत ही अजीब सी होती है। एज if मानो कि मानो कि जो स्नेक है, मानो कि जो एक सांप है, ऐसी हिसिंग सांप ही निकालते हैं एक तरह से, तो मानो कि एक सांप and tiger were fighting each other, ऐसा लग रहा है जैसे कि टाइगर और जो है सांप आपस में लड़ रहे हों। And you have, and you have make, और तुम्हें क्या करना होगा, देखिए you have make the kind of noise, और तुम्हें क्या करना होगा, इन इन द ईयर, तुम्हें एक उस, तुम्हें एक आवाज़ निकालनी होगी, और आवाज़ किसके कान में, के कान के लिए निकालनी होगी, हाथी के कान के लिए, इन आई आई ईयर मीन्स कान के लिए उसके। मास्टर कॉल में एक, उसके कान तक आवाज़ पहुंचानी होती है, इसका मतलब एक तरह की आवाज़ होती है वो। And do you know what you expect, क्या तुम जानते हो what you expect तुम एन एलिफेंट टू do, तुम हाथी से क्या उम्मीद करते हो करने के लिए, when you give him master call, क्या तुम्हें पता है कि जब मास्टर कॉल दी जाती है अर्थात उसके कान में कुछ आवाज़ पहुंचाई जाती है, तो तुम क्या उम्मीद करते हो, मतलब उसको क्या करना चाहिए, इसकी उम्मीद क्या होती है, मास्टर कॉल क्या होती है, ये बताना चाहता है यहाँ। तो if you are lost in the jungle, अब मास्टर कॉल के बारे में बताया जा रहा है, देखिए यहाँ ध्यान से देखेंगे। If you lost in jungle, यदि तुम खो जाते हो, कहाँ खो जाते हो, जंगल में, and there is no way, and there is no way out, और बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं हो जाता है। जब तुम जंगल में खो जाते हो और बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं होता है, and everything is black except the air above, वो सब कुछ काला ही काला होता है तुम्हारे छोड़ करके, एक्सेप्ट मीन छोड़ करके, एक्सेप्ट जो वर्ड आ रहा है इसका मीन्स होता है सिवाय, छोड़ करके, तारों को छोड़ करके सभी कुछ क्या होता है, काला ही काला दिखाई देता है। अब जंगल में खो गए मान लो आप, तो अब मास्टर काल की आवश्यकता पड़ेगी, तो you dare, अब देखिए क्या करना चाह रहा है, you dare, थोड़ा ध्यान से देखेंगे इसमें, You dare, अब देखिए यहाँ क्या कहना चाह रहा है, you dare not to stay very long anywhere. अब तुम्हें साहस ही नहीं है ज़्यादा लंबे समय तक ठहरने का जंगल में, ठीक है, हिम्मत हार चुके हो, जंगल में खो गए हो, ऐसे मतलब है। अब यहाँ मास्टर कॉल, मास्टर जो कॉल है वो काम करेगी। The only thing to do then, देखिए then to, अब वो क्या करना चाह रहा है, एक बात होती है then to give the master call, अब मास्टर कॉल की आवश्यकता पड़ती है वजह, ठीक है। And at once the elephant pull down, अब जैसी मास्टर कॉल दी जाती है तो एलिफेंट क्या करता है, पुल डाउन माने गिरा देता है, किसको, ट्री को गिरा देता है, in front of him with the trunks, अपने सूंड से पेड़ गिराना शुरू कर देता है रास्ता बनाने के लिए, मतलब। The frightened, the frighteners all the animals away, जो जानवर है डर करके भाग जाते हैं इधर उधर, ठीक है। ये मास्टर कॉल का मतलब ये है। तो as the tree comes crashing down, जब एक दूसरे टकराते हुए आते हैं मंकी, जब एक दूसरे पेड़ टकराने लगे, गिरने लगे तो एक दूसरे पेड़ टकराएँगे, तो monkey away from their sleep, monkey जाग जाते हैं अपनी नींद से, run from branch to branch, और वे क्या है कि एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच पर दौड़ना शुरू कर देते हैं। अब देखिए आगे क्या करना चाह रहा हूँ, you can see them, तुम देख सकते हो उनको, देखिए you can see them, you can see them, you can see them, तुम उनको देख सकते हो इन द मूनलाइट, तुम उनको क्या है चंद्रमा की चांदनी में देख सकते हो। And you can, you can almost, तुम ऑलमोस्ट सी द स्टेग, देखिए जो इसमें स्टेग वर्ड आ रहा है, डियर तो आप लोगों ने सुना होगा डियर, तो जो डियर होता है तो ये स्टेग जो है मेल डियर को कहते हैं, किसको कहते हैं, मेल डियर। मैं लिख देता हूँ यहाँ मेल डियर, जो मेल डियर होता है उसको स्टेग बोलते हैं। तो तुम किसको देख सकते हो, रनिंग देख सकते हो, स्टेग माने मेल डियर को दौड़ते हुए देख सकते हो, इन ऑल डायरेक्शन, सभी डायरेक्शन में देख सकते हो, नीचे जितनी भी डायरेक्शन होती है चारों तरफ दौड़ता देख सकते हो मेल डियर को। You can hear, तुम सुन सकते हो, क्या सुन सकते हो, द ग्राउल, आवाज़ एक तरह से ग्राउल क्या होती है, एक साउंड होती है ऑफ द टाइगर, जो टाइगर की साउंड है, टाइगर की साउंड को ग्राउल बोलते हैं, उसको सुन सकते हो in the direction, in the distance, कुछ दूरी पर। टाइगर भी क्योंकि पेड़ गिरने शुरू हो गए तो उधर तो बंदर भागना शुरू कर दिया, उधर जो स्टेग है मेल हिरण है भागना शुरू कर देते हैं, और टाइगर की ग्रोल भी, टाइगर की आवाज़ सुन सकते हो थोड़ी दूरी पर। Even the fright, even he is frightened, हालाँकि जो वो हाथी है वो क्या है कि फ्राइटेंड हो जाता है, ठीक है, बाघ, हाँ सॉरी, ये, ये जो ये ही आया ना, ही जो आया, देखिए थोड़ा ध्यान देंगे, ही बाघ के लिए आया, जो बाघ थोड़ी दूर पर धाड़ रहा है तो हालाँकि ही is frightened, वो डर जाता है थोड़ा, जब पेड़ गिरने शुरू हो जाते हैं डर जाते हैं, डर करके दहाड़ता है वो। Then the elephant pull down the next tree, अब एलिफेंट दूसरे पेड़ों को गिरा देते हैं, ठीक है, एलिफेंट क्या करते हैं, दूसरे पेड़ों को गिरा देते हैं, next next and next.
मतलब एक के बाद दूसरा। Soon he will find that he has made a road अब वो शीघ्र शीघ्र तुम पाओगे कि उसने एक रोड सी बना दी है। थ्रू द जंगल में को स्ट्रेट टू योर हाउस घर, बिल्कुल सीधे घर की तरफ़ रोड बना देता है वो। तो देखो कितना अच्छा काम कर रहा है, ठीक है? तो ये लेसन पूरा हो गया बच्चों, और आप एक बार फिर कहना चाहूँगा कि इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और thanks for watching this video.